Hello students, welcome to Magnet Brains. This is Tazmeen Pathan, your science educator for class 9th and for class 10th. तो भाई जैसे कि मैंने आपको अभी अभी बताया कि मैं आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ class 9th और क्लास 10th की साइंस भी फुल कंप्लीट डिटेल्ड कोर्स के साथ, जिसमें आपको मिलेंगे डेली प्रैक्टिस पेपर्स। और स्टूडेंट्स अगर आप लोग cbse बोर्ड से आते हैं तो हम आपको केजी से लेकर क्लास 12 तक की free of cost classes provide कराते हैं। और अगर आप लोग स्टेट बोर्ड से आते हैं जैसे कि MP board, UP board, Bihar board, Delhi board and Rajasthan board, तो हम लोग आपको प्रोवाइड कराते हैं 6 से लेकर क्लास 12 तक की free of cost classes. Students अगर आपको ई बुक्स एंड E-Notes चाहिए उसका लिंक भी आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो जाइए और ग्रैब कर लीजिए जल्दी से। और कॉन्ग्रेचुलेशंस, अब आप बोलेंगे मैम क्यों? क्योंकि आज आपका Physics का सेकंड चैप्टर शुरू होने जा रहा है class 9th वालों, force and laws of motion. तो खुश तो आप सभी हो ना, क्योंकि सबकी डिमांड थी मैम ये चैप्टर चाहिए, मैम ये चैप्टर चाहिए, मैम लेकर आ गई इस चैप्टर को। तो जल्दी से इसी बात पे सेशन को लाइक करो और रेड हार्ट को भी कमेंट करो। तो स्टूडेंट आज का हमारा सेशन रहने वाला है Chapter Overview. तो आज हम इस चैप्टर का क्या देखेंगे, Chapter Overview देखेंगे। और इसके अंदर आज हम लोग क्या क्या चीजें देखने वाले हैं। Chapter Overview क्या होता है, जैसे कुछ ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जो अभी अभी जुड़े होंगे सेशन से, जैसे कि जिन्होंने मेरे साथ पहले से साइंस नहीं पढ़ी है, बट don't worry, अगर कोई भी ऐसा बच्चा है जिसने पहले से साइंस नहीं पढ़ी है और वो अभी सर्च में है अच्छे चीज के लिए, अच्छे कंटेंट के लिए और अच्छे टीचर के लिए, तो शायद आप सही प्लेटफॉर्म पर सही लेक्चर पर आ चुके हैं स्टूडेंट। तो यहाँ से आपको पूरा साइंस का डिटेल सिलेबस मिलेगा, जितने पॉसिबल क्वेश्चंस होंगे वो सब आपको यहाँ से सॉल्व कराए जाएंगे मेरे थ्रू। तो मतलब अगर आप मेरे साथ साइंस को कंटिन्यू करने जा रहे हैं तो आप बहुत सही प्लेटफॉर्म पर आ चुके हैं। अपने सब फ्रेंड्स को भी लेकर आ जाइए, क्योंकि Magnet Brains आपको क्या प्रोवाइड कराता है, फ्री ऑफ कॉस्ट एजुकेशन। तो आज के सेशन में बेटा हम लोग देखेंगे कि force and laws of motion वाला जो चैप्टर है उसके अंदर कितने टॉपिक्स हमारे रहने वाले हैं। तो आज का पूरा सेशन हमारा Chapter Overview के रिगार्डिंग जाएगा। और आपको पता है Chapter Overview कितना इंपॉर्टेंट होता है किसी भी चैप्टर को पढ़ने के लिए। फिर डिटेल सेशन आते हैं हर एक टॉपिक के ऊपर, जैसे force क्या होगा, force के टाइप्स क्या होंगे, laws of motion जो न्यूटन ने दिए थे वो भी हम इसी चैप्टर के अंदर पढ़ने वाले हैं। तो let's start the session भाई, जल्दी से शुरू कर दीजिए कर रहे हैं ना हम लोग। चलो तो पहले चैप्टर शुरू किया था तो मैं पहले मतलब अच्छे से बताना चाहती थी, अभी मैं आपको बताना भी चाहती हूँ कि आपका ये सेकंड चैप्टर Physics का शुरू होने जा रहा है। तो जल्दी से मिठाई बांटिए और खाइए, क्योंकि हम लोग सेकंड चैप्टर Physics का शुरू करने जा रहे हैं। और इसी तरीके से हमारा सिलेबस भी पूरी तरीके से खत्म होगा मेरे साथ और बहुत ही क्रिस्टल क्लियर तरीके से खत्म होगा। आज का सेशन डेडिकेट कर दिया गया है Chapter Overview को। आज हम लोग देखेंगे बेटा इस चैप्टर के अंदर आपको क्या क्या चीजें पढ़नी है। तो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आप मेरे सेशन को लगाइए, क्योंकि इस चैप्टर में से एक टॉपिक डिलीट भी हो चुका है, तो हम लोग वो भी इसी चैप्टर के मतलब इसी सेशन में डिस्कस कर लेंगे। तो let's start with the session. So जल्दी से रेड हार्ट कमेंट करिए और सेशन को भी लाइक कर दीजिए। चलिए शुरू करते हैं। तो मैंने आपसे क्या बोला, इसे पहला टॉपिक है topic to be covered force. क्या force? तो मैम force क्या, force क्या, force कितनी होती है? देखो अब अभी मैं आपको force की डेफिनेशन वगैरह कुछ नहीं बताऊंगी अभी। देखो आप देखो, अब मैंने आपको बोला कि एक टग वार चल रही है, तो आपने क्या करा, कोई बंदा मतलब इधर आपकी साइड भी बंदे होंगे उधर भी होंगे बंदे, तो एक बंदा इधर को खींचेगा और एक बंदा उधर को खींचेगा। हाँ तो ऐसे खींचते रहेंगे, बट एक टाइम आएगा कि दोनों टाइम से इक्वल force लग रही होगी, मतलब कि ऐसे ऐसे दोनों साइड से लगे पड़े होंगे। तो मतलब ये क्या था, ये क्या था, ये क्या था, पुल, आप अपनी तरफ खींच रहे हैं इसको ऐसे पुल, और ऐसे आपने अगर वो कर दिया तो पुश। हाँ, तो हम ये देखते हैं स्टूडेंट, ये जो पुल और ये पुश है, this is force. क्या है स्टूडेंट, ये force ही तो है। क्या है ये, आपकी force है, समझ गए। या फिर आपको पता है जैसे कि अभी आप स्टेबल से स्टेबल, स्टेबल बोला मैंने, इस टेबल नहीं, स्टेबल, आप स्टेबल खड़े हैं या बैठे हैं, आप क्यों बैठे हैं, because of the force जो है ग्रेविटी की। ग्रेविटी आपके ऊपर क्या लगा है स्टूडेंट, मतलब कि ग्रेविटी, ग्रेविटेशनल एक force है जिसकी वजह से आप टिके हुए हैं। मून में आप ऐसे क्यों होंगे, स्पेस में आप ऐसे क्यों होंगे, क्योंकि वहां पर जो force है, मतलब वहां पर जो ग्रेविटी की force है वो कम है एज कंपेयर टू अर्थ। तो हम ये देखेंगे स्टूडेंट, ये जो है सारी चीजें यही तो force है। फ्रिक्शन force, आप चल रहे हैं, आप चलते चलते आपने गाड़ी रोक दी, कैसे रुक गई गाड़ी, सोचा कभी कैसे रुकी, हम्म, कैसे रुक गई, मतलब वहां पे मैम कोई ना कोई तो force था। बिल्कुल स्मूथ सरफेस भी अगर होता है तो आप रुक जाते हैं, मतलब कि जहाँ पे फ्रिक्शन होता है, मतलब कि कहीं ना कहीं से आप रुकेंगे ना वहां पे भी, तो ये फ्रिक्शन की वजह से फ्रिक्शन एक force होता है। तो इस चैप्टर के अंदर स्टूडेंट हम लोग देखेंगे force क्या होता है। हाँ, तो पहला सेशन जो आएगा इस चैप्टर का वो आएगा force पर, जहां पर मैं आपको force के बारे में हर चीज बताऊंगी कि force क्या होता है। ये जो टग वॉर अभी हमने करी, इधर को खींचा उधर को खींचा, ये पुश और पुल, ये आप ऐसे कैसे खड़े हुए हो, ग्रेविटी, हाँ, फिर स्टूडेंट ये फ्रिक्शनल force, ये सारी चीजें हम लोग देखेंगे इस सेशन के अंदर, जहां पे अब देखते हैं हम लोग कि force आपकी बैलेंस भी होती है और अनबैलेंस्ड भी होती है, बैलेंस और अनबैलेंस force भी होती है आपकी। अब आप सोचोगे कैसे, अब आते हैं आपका नेक्स्ट बैलेंस फोर्सेस और अनबैलेंस फोर्सेस। बैलेंस फोर्सेस मींस क्या, आपने वो जो टग वॉर किया है, देखिए अब आप ध्यान से, तो वो बंदे भी वहां से जोर लगा रहे हैं जो टीम के, और इधर वाला भी जो मेरी साइड है, तो हम ऐसे लगे पड़े हैं, लगे पड़े हैं, है ना, लगे पड़े हैं बढ़िया करके। तो हम वहां पे क्या देखेंगे, जब हम ऐसे लगे पड़े हैं तो वहां से आपका जो रिजल्टेंट force है वो जीरो हो गया, बिल्कुल बैलेंस हो गई force यहाँ से। बट आप इमेजिन करो कि वहां से एक बंदे की हालत कमजोर हो गई और उसने ऐसे रोप को छोड़ दिया, तो एक साइड पे अब आप जैसे मतलब वो हार रहे हैं, अगर वो हार रहे हैं तो आपकी तरफ force ज्यादा है, आप ऐसे लगे पड़े हैं खींचने पे और वो आपकी साइड आ रहे हैं, तो आपने बढ़िया करके उनको खींच रखा है ना, तो ये तो अनबैलेंस force है, मतलब आपने ज्यादा force लगा रखी है। तो जब ऐसे टग वॉर चलता है तो किसी एक बंदे ने ज्यादा force लगा रखी होती है और किसी ने कम लगा रखी है। मान लो दो बंदों के बीच में चलेगा, तो अगर सारा मतलब एक लाइन बनी होती है, अगर वो लाइन के इधर आ रहा है तो मतलब इधर साइड force ज्यादा है, तो वो होगी आपकी अनबैलेंस्ड force. तो ऐसे कुछ मजेदार एग्जांपल्स के साथ हम लोग नेक्स्ट टॉपिक को देखेंगे, which is balanced and unbalanced force. तो बैलेंस्ड और अनबैलेंस्ड force का पूरा पूरा सेशन आएगा, डोंट वरी, बिल्कुल काहे घबराते हो जब हम साथ हैं, जब तक हम साथ हैं ना तो कुछ जरूरत ही नहीं है घबराने की साइंस के अंदर, मैं बोल रही हूँ जब तक मैं साथ हूँ। नेक्स्ट आते हैं स्टूडेंट आपका, फिर हम लोग देखेंगे laws of motion, जो किसने दिए थे, हमारे न्यूटन चाचा ने दिए थे। तो हमारे जो न्यूटन चाचा हैं सर आइजैक न्यूटन, ठीक है, जोक्स अपार्ट, तो सर आइजैक न्यूटन मतलब ग्रेट साइंटिस्ट, हम्म, क्या थे आपके ग्रेट साइंटिस्ट थे जिन्होंने क्या दिए थे, laws of motion दिए थे। हम लोग तीनों लॉज को अलग अलग से देखेंगे, इस पे न्यूमेरिकल्स को भी सॉल्व करेंगे स्टूडेंट, जैसे कि आपका Newton first law of motion जिसको हम लॉ ऑफ इनर्शिया भी बोलते हैं, तो मैं बताऊंगी इसमें क्या होता है आपका। फिर मैं आपको बताऊंगी न्यूटन का सेकंड लॉ क्या था, न्यूटन का थर्ड लॉ क्या था। न्यूटन का थर्ड लॉ तो बड़ा ही मजेदार है। हम, अ, पता है, अ, जब मैं इसको पढ़ती थी, मुझे याद, जब मैं इसको करती थी तो मैं ऐसे सोचती थी कि there is always a reaction of any action. यही है न्यूटन का थर्ड लॉ कि अगर कुछ एक्शन हुआ है तो उसका रिएक्शन हमेशा होता है।
अब इमेजिन करो कि मान लीजिए मैं इस बोर्ड को यूं धक्का दे दूं तो ये भी तो मेरे ऊपर कुछ ना कुछ Force लगाएगा, अगर मैं लगा रही हूँ तो, तो मेरा एक्शन, इसका भी, इसका रिएक्शन। अब मान लो कोई बंदा मेरे थप्पड़ मार जाए ऐसे, तो उसका एक्शन था मेरे थप्पड़ मारना, मैंने दूसरी बार यूं मार दिया, तो ये मेरा रिएक्शन था। तो there is a action, मतलब there is a reaction of every action. समझ के वाला पॉइंट है या नहीं समझे, जल्दी से बताइए। फिर सेकंड लॉ हम लोग अच्छे से डिस्कस करेंगे, क्योंकि यहाँ पे ऐसे क्या बताऊं आप लोगों को। फिर आएंगे स्टूडेंट आपका क्या, देखो अब आप सोचेंगे मैम इतने इतने से ही टॉपिक है। एक टॉपिक जो है आपका स्टूडेंट मोमेंटम, क्या मोमेंटम, ये आपकी एनसीईआरटी से साफ हो चुका है। एनसीईआरटी वालों ने कहा कोई टेंशन की बात नहीं है, मोमेंटम उड़ा दो। ओके, इन्होंने उड़ा दिया मोमेंटम। कैसे, मतलब जो इसके एक वो गिवन है ना आपको कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम करके एक टॉपिक गिवन है, वो आपका एनसीईआरटी ने साफ कर रखा है, तो ये आपको नहीं पढ़ना है। तो जितना आपके सामने है आपको सिर्फ उतना ही पढ़ना है, जिसमें हम देखेंगे Force क्या होता है, बैलेंस और अनबैलेंस फोर्सेस क्या होती है, न्यूटन का फर्स्ट लॉ, न्यूटन का सेकंड लॉ, न्यूटन का थर्ड लॉ। फिर हम लोग आ जाएंगे सीधा क्वेश्चन आंसर वाले पार्ट पे। और मैंने आपको बताई थी यह है Physics, क्या है ये है आपकी Physics. और Physics कभी भी थियरी से कंप्लीट नहीं होती और न्यूमेरिकल से कंप्लीट नहीं होती। यहाँ पे थियरी और न्यूमेरिकल दोनों साथ में लगेंगे। बैलेंस Force, हमारी बैलेंसिंग जरूरी है जिंदगी में, इक्विलिब्रियम बहुत ज्यादा जरूरी होता है। तो Physics में अगर मास्टर करना चाहते हैं तो आपका क्या थियरी और साथ में न्यूमेरिकल्स, क्या थियरी और साथ में न्यूमेरिकल्स, ये दोनों आपके लगेंगे। तो अगर आप थियरी अच्छे से कर लेंगे बेटा तो आपको न्यूमेरिकल्स बहुत अच्छे से करने पड़ेंगे उसके बाद। और आपको पता है जब तक मैं हूं तो क्यों डर रहे हो, न्यूमेरिकल्स भी मैम लेकर आएंगी, सब न्यूमेरिकल जितने भी चैप्टर के अंदर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे के सारे न्यूमेरिकल सॉल्व कराए जाएंगे, don't worry, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेने का। फिर उसके बाद स्टूडेंट न्यूमेरिकल सॉल्व कर लेंगे, फिर हम लोग पहुंचेंगे कहां पर मैम, एनसीईआरटी के सोल्यूशंस पर। और आपको पता है स्टूडेंट एनसीईआरटी जो है, क्या डायलॉग है, एनसीईआरटी हमारी माता है, उसके अलावा हमें कुछ नहीं आता है। हम्म, तो एनसीईआरटी की दो चीजें होती हैं यहाँ से, इंटेक्स्ट और एक्सरसाइज। तो हम ये देखते हैं बेटा, इंटेक्स्ट देखेंगे, इंटेक्स्ट क्या होंगे आपके ब्लू वाले, क्या इंटेक्स्ट होंगे आपके ब्लू वाले, और एक्सरसाइज कौन से होंगे आपके जो पीछे होते हैं, चैप्टर के बाद होते हैं। फिर हम देखेंगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। आपको पता है जैसे ही हम लोग एनसीईआरटी को कवर करेंगे, न्यूमेरिकल्स को कवर करेंगे, सारे कॉन्सेप्ट को कवर करेंगे, उसके बाद हम सीधा पहुंचेंगे एमसीक्यूज पर, और एमसीक्यूज वाले सेशन में हम सारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को लगा देंगे। उसके बाद आपका सेशन आएगा कौन सा, असर्शन एंड रीजन का। कौन सा आएगा स्टूडेंट आपका, असर्शन एंड रीजन आपका नेक्स्ट सेशन आएगा। उसके बाद हम लोग देखेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। क्या देखेंगे बेटा हम लोग उसके बाद इस चैप्टर के अंदर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखने वाले हैं। और उसके बाद सीधा आएगा आपका एक कंप्लीट चैप्टर रिवीजन, और आपका पूरा का पूरा चैप्टर हो चुका होगा कंप्लीट। बहुत सारे स्टूडेंट का ये था कि मैम प्लीज सेकंड चैप्टर कराइए, force and law of motion कराइए, तो भाई लेकर आ गई हूं मैं। तो इसी बात पे जल्दी से क्या करिए, इसी बात पर जल्दी से सब में खबर फैला दीजिए कि मैं अब शुरू करने जा रही हूं कौन सा chapter, force and law of motion. समझ गए? ये वाला चैप्टर मैं शुरू करने जा रही हूँ स्टूडेंट, जल्दी से आप अपने सब फ्रेंड्स को बता दीजिए। और ये था हमारा topic to be covered and यही था हमारा chapter overview. बस इतना सा था, आपको पता चल गया आपको क्या पढ़ना है। Force पढ़ना है मैम, Force क्या होता है, बैलेंस और अनबैलेंस Force क्या होता है, न्यूटन के तीनों लॉज पढ़ने हैं। बस ये करो और चैप्टर में मौज मारो अपनी। बहुत ईजी चैप्टर है, डन, डरने की कोई जरूरत नहीं, मैं हूं ना यहाँ पे, डरने की कोई आवश्यकता नहीं है क्योंकि मैं हूँ, मैं कराऊंगी पूरा चैप्टर। जैसे हमने मोशन को मास्टर किया ऐसे हम इसको भी मास्टर करेंगे। स्टूडेंट्स, इस सेशन को मैं यहीं पर ही एंड कर रही हूँ। अब आप लोग ये अच्छे से जानते हैं कि Magnet Brains आपको free of cost education provide कराता है। अगर आप लोग cbse बोर्ड से आते हैं तो हम आपको केजी से लेकर क्लास 12 तक की free of cost classes provide कराते हैं। और अगर आप लोग स्टेट बोर्ड से आते हैं जिसकी MP board, UP board, Bihar board, Delhi board and Rajasthan board, तो हम लोग आपको प्रोवाइड कराते हैं 6 से लेकर क्लास 12 तक की free of cost classes. Students, अगर आपको ई बुक्स एंड E-Notes चाहिए उसका लिंक भी आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप जाकर ले लीजिए। और आप हमें फॉलो कर सकते हैं through YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp. इन सब के थ्रू आप हमें फॉलो भी कर लीजिए। अब मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट सेशन में, जहां पर हम लोग डिस्कस करेंगे कि force क्या होता है। तो जब तक अपना ध्यान रखिएगा, बने रहेगा मेरे साथ Magnet Brains पर। Thank you so much.